StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable।
Hello everyone, welcome to StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है चंदन शर्मा और आज के इस सेशन में एक इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी आपके साथ डिस्कस करनी है। बेसिकली दोस्तों, हम थ्री टू वन अप्रोच के बारे में आपको बताएंगे, जहां पे इसको इफेक्टिवली यूज करके you can basically ensure your selection in the very first attempt itself. सबसे पहले इसके बारे में चर्चा करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपका एग्जाम देखो हो कहां रहा है। आपको टाइमलाइन समझनी जरूरी है before you understand that what exactly is three to one. इसको आपके प्रीलिम्स से पहले, बिफोर प्री कैसे यूज करना है और प्रीलिम्स के बाद कैसे यूज करना है, ये चीज आपको समझनी जरूरी है। लेकिन इसका इफेक्टिवली यूज करने से पहले you basically have to understand that what exactly is the timeline, कितना समय रह गया आपके एग्जाम में और इस टाइम को कैसे आप यूज कर सकते हैं, राइट, और कैसे रैशनलाइज कर सकते हैं। Now see, आपका एग्जाम ट्वेंटी सिक्स मई को है, twenty six May of next year which is 2024। अभी आप मान के चलिए कि let's say अगस्त ट्वेंटी सेवेंथ के पास का टाइम है हमारे पास, जिसका मतलब बेसिकली ये है that we can divide this time into two parts, February Jan end तक एंड अभी से लेके जैन एंड तक, जैन एंड से लेके ट्वेंटी सिक्स मई एंड अभी से लेके जैन एंड। तो बेसिकली आपके पास अप्रॉक्सीमेटली 150 डेज हैं। कब तक? 150 डेज कब तक हैं? जैन एंड तक, राइट। एंड 114 डेज आपके कब तक हैं? This is between February to May, ठीक है, फरवरी से मई के बीच आपके पास इतना समय है, राइट। अब इसके अंदर अगर आप अपना टाइम सही से यूटिलाइज करना चाहते हैं तो ये आपको समझना पड़ेगा कि इन दो सेक्शंस को डिवाइड क्यों किया गया है। डिवाइड इसलिए किया गया है because prelims is considered to be the iron gate. इसको क्रॉस करना अपने आप में एक चैलेंज है और इसलिए ये 114 दिन आपके डेडिकेटेडली प्रीलिम्स की तैयारी के लिए लगने चाहिए। अगर ये नहीं लगा पाए दिक्कत आ सकती है, और अगर इनको इफेक्टिवली लगाना है तो ये 150 डेज में आपका एक बेस स्ट्रांगली प्रिपेयर होना चाहिए। अब इस बेस में देखो थ्री टू वन अप्रोच यूज होगी। थ्री टू वन का मतलब है कि basically the time that you are dedicating, and I am assuming कि आप लोग फुल टाइम एस्पिरेंट्स हैं, वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए भी मैं बताऊंगा कि वो क्या अप्रोच फॉलो कर सकते हैं। Full time aspirants let's say अभी तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं तो देखो पहले कड़वा सच, आप ऑलरेडी लेट हैं तैयारी में। बहुत से एस्पिरेंट्स उन्होंने मई एंड में अपनी प्रिपरेशन शुरू कर दी and it has been what, June, July and August, तीन महीने वो ऑलरेडी आपसे आगे हैं। तो अब आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि आप वो बैकलॉग जो है वो उसको कवर करें। सही से कवर करने के लिए you will have to give approximately ten to twelve hours for your studies dedicatedly. अब इस टेन टू ट्वेल्व आवर्स में आपका तीन हिस्सों में दिन डिवाइड होना चाहिए। जो तीन घंटे हैं वो आपके जाएंगे आपके ऑप्शनल को। ये ऑप्शनल को देख लो यार, ये समझ लो कि अभी से लेके जैन एंड तक का ही टाइम है जिसमें आप ऑप्शनल पढ़ सकते हैं, क्योंकि जैन के बाद जितना ऑप्शनल हो गया हो गया, अगर रह गया तो रह गया। और अगर आपका प्रीलिम्स क्लियर हो जाता है और ऑप्शनल प्रिपेयर्ड नहीं है, इससे गहरी खाई कोई है ही नहीं।
फिर प्रीलिम्स क्लियर करने का कोई फायदा नहीं हुआ अगर ऑप्शनल प्रिपेयर नहीं है, क्योंकि उसके बाद बहुत प्रेशर आ जाएगा, मेंस में उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाओगे, तो इतनी मुश्किल से जो प्रीलिम्स क्लियर हुआ कैसे उसका बेनिफिट लोगे। और ऐसी कोई गारंटी नहीं है कि एक बार प्रीलिम्स हुआ तो अगली बार भी हो ही जाएगा। बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स जो सिलेक्टेड ऑफिसर्स हैं अपने रैंक को इंप्रूव करने के लिए दोबारा पेपर देते हैं, they fumble upon the prelim stage itself. तो ये बहुत जरूरी है कि ऑप्शनल को हम प्रायोरिटी देंगे, अभी से लेके जैन तक इसको अच्छे से कर लीजिए। जो सेकंड है इसमें थ्री टू वन में जो टू है that is for your general studies and one is for your current affairs. Now the day, the time of the day that you are going to allocate वो इस रेशो में होना चाहिए three is to two is to one. ठीक है, ये कितना बन गया, लेट से बारह, कैलकुलेशंस को इजी करने के लिए लेट से आप बारह घंटे पढ़ रहे हैं तो इसमें अगर ट्वेल्व आवर्स हैं, ठीक है, twelve hours is equal to six x, चलो सी सैट करते हैं थोड़ा, राइट, एक्स बिकम्स टू आवर्स, तो आपका ऑप्शन कितना बन गया, आपका ऑप्शनल जो है वो छह घंटे लगभग रहेगा, आपका जो जीएस है वो लगभग कितना रहेगा, चार घंटे, और आपका करंट अफेयर्स दो घंटे। ये मैं हायर साइड की तरफ बता रहा हूं कि अगर बारह घंटे पूरे दे रहे हो तब ये प्रोपोर्शन रहेगी आपकी, ठीक है। एंड जो लोग फुल टाइम में कोचिंग भी कर रहे हैं तो इसमें कोचिंग का टाइम भी इंक्लूडेड है, ठीक है। लेट्स से कि आपने तीन घंटे ऑप्शनल की कोचिंग ली तो उसके बाद तीन घंटे आप ऑप्शनल को स्टडी करोगे। अगर आपने तीन घंटे जीएस की कोचिंग ली तो एक घंटा जीएस को साथ में स्टडी करोगे और दिन के ए, दो घंटे आप करंट अफेयर्स को दोगे। हो सकता है आप अराउंड 45 मिनट्स कोई वीडियो देख रहे हो, कोई सीरीज देख रहे हो, जैसे कि इंडियन एक्सप्रेस की सीरीज भी मेरी आती है डेली बेसिस पे ऑन StudyIQ's यूट्यूब चैनल, आप चाहें तो उसको रिकॉर्डेड भी देख सकते हैं, वो लाइव सेशंस हमेशा सेव्ड रहते हैं, राइट। तो 45 मिनट्स की सीरीज देख ली, बाकी रिमेनिंग टाइम रिवाइज कर लिया। इस तरह से आपको डिवाइड करना है। अभी से लेके जैन एंड तक अगर ये डिवाइड करके रखोगे तो सारी चीजें स्ट्रीमलाइन हो जाती हैं, ठीक है। ये बात आई होप आपको समझ लग गई। अब इसमें से आप में से बहुत से लोग ये भी कहेंगे कि सर इतना ज्यादा टाइम कैसे दें। देखो अगर रेशो की बात है, अगर टेन आवर्स आपने दिए, ठीक है, अगर आप दस घंटे देते हैं तो उसमें क्या होगा कि अप्रॉक्सीमेटली फोर टू फाइव आवर्स आपके ऑप्शनल को, अप्रॉक्सीमेटली थ्री आवर्स जो होंगे आपके जीएस को, एंड अप्रॉक्सीमेटली वन पॉइंट फाइव आवर्स आपके करंट अफेयर्स को मिलेंगे, ठीक है। तो ये पांच प्लस तीन प्लस डेढ़ क्या बन गया, ये साढ़े नौ दस घंटे, ठीक है। इसको साढ़े तीन कर दो, इसको डेढ़ कर दो, इस तरह से रहेगा। मैं रेशो की बात कर रहा हूं, राइट। अब इस रेशो का अगर इफेक्टिव यूज करना है तो प्लीज ट्रस्ट मी गाइस, आपको बुक्स से थोड़ा बाहर निकलना पड़ेगा। प्लीज अंडरस्टैंड, मैं ये अपने लेक्चर्स में भी ये बार बार बताता हूं, आपने इंडियन एक्सप्रेस में भी ये हमेशा देखा होगा, किसी बुक्स में कंटेंट दिया होता है which has a fabulous grammar, ठीक है, और उसमें सेंटेंस फॉर्मेशन कंप्लीट होती है, राइट। अब आपके पास एक ऐसा आर्टिकल है, ठीक है, here is an article with you guys, इस तरह का आर्टिकल है। अब इस आर्टिकल को आप पढ़ोगे, समझोगे, ठीक है, उसके बाद इसके नोट्स बनाओगे, नोट्स बनाने में फिर कोई डाउट आएगा, फिर आगे प्रोसेस होगा, it is time consuming, right. You don't believe me, let me show you. आपको मैं एक एग्जाम्पल के जरिए ये समझाने की कोशिश करता हूं, ठीक है। तो लेट अस से कि एक हम आर्टिकल खोलते हैं, ठीक है, एक आर्टिकल हम खोलते हैं, कौन सा लें, ये आर्टिकल लेते हैं, चलो ठीक है। इसमें छोटी सी एग्जांपल मैं ले रहा हूं, सिर्फ छोटी सी एग्जांपल आपका एक पॉइंट क्लियर करने के लिए। इसमें देखो आपके पास ये पॉइंट्स दे रखे हैं, ये अभी रिसेंटली जो भारत एनकैप रेटिंग्स आई हैं उसके कॉन्टेक्स्ट में है, जहां पर ये बताया जा रहा है कि क्या कंडीशंस हैं बेसिकली। ठीक है, कंडीशंस क्या हैं कि जो टेस्टिंग होगी गाड़ियों की, उसमें जो फ्रंटल इंपैक्ट टेस्ट होगा उसमें जो ऑफसेट डिफॉर्मेबल बैरियर है वो चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से टकराएगा। कार मेकर्स ने कहा था कि 56 किलोमीटर होना चाहिए, बट सरकार ने ये रखा है। फिर बताया है कि पोल इंपैक्ट टेस्ट जो होगा वो तीन स्टार या उसके ऊपर वाला गाड़ियों में होगा, और तीन स्टार या उससे ज्यादा रेटिंग है तो इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल और फ्रंटल सीट बेल्ट रिमाइंडर भी चाहिए। अब इसको रीड करोगे ये एक बड़ा मोनोटोनस सा लगेगा, ब्लेटेंट लगेगा, but on the other hand अगर मैं आपको वर्बली ये चीज समझा दूं और उसके बाद आप इस फ्लो चार्ट को देखो, गाड़ी का फ्रंटल टेस्ट मतलब हेड ऑन कोलिजन में क्या सेफ्टी है उसकी, चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से टकराएगा। ठीक है, उसके बाद मैन्युफैक्चरर्स कह रहे थे कि ये 56 करो ताकि थोड़े से स्टैंडर्ड्स हमारे लिए भी आसान रहें। सरकार नहीं मानी, सरकार ने ये रखा, कहा कि इसमें आप अच्छा करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली अच्छा हो जाएगा। पोल इंपैक्ट टेस्ट तीन स्टार और उसके ऊपर वाली गाड़ियों में मैंडेटरी है। इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी, राइट, और फ्रंटल सीट बेल्ट ये भी तीन स्टार और उसके ऊपर वाली गाड़ियों में मैंडेटरी है। अब इतना सारा रीड करने के बजाय आप ये रीड करेंगे, ऑब्वियसली आपका टाइम सेव हो रहा है, आपको बात भी समझ लग रही है, मेरी वर्बल बात सुन के आपको क्लैरिटी भी मिल रही है। सेम ये पूरा का पूरा प्रोसेस अगर न्यूज़पेपर या किसी बुक से पढ़ोगे बड़ी दिक्कत आएगी। एनकैप रेटिंग को कैसे कर रहे हैं, वहां पे हम एक स्टैंडर्ड्स फॉलो करते हैं ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर्स, उसको ए I S one nine seven कहा जाता है। इसमें वो खुद से एक कार मैन्युफैक्चर करेंगे, एनकैप की टीम को बुलाएंगे, टीम रैंडम बेसिस पे उनकी फैक्ट्री में मौजूद एक गाड़ी चुनेगी, उसका बेस वेरिएंट चुनेगी, उसको लेके जाया जाएगा क्रैश टेस्टिंग साइट पे, कंपनी का रिप्रेजेंटेटिव साथ होगा, क्रैश टेस्ट होंगे, जो रिजल्ट आएगा उससे कंप्लाई करवाया जाएगा कंपनी को और शेयर किया जाएगा कंपनी के साथ। कंपनी एक्सेप्ट करेगी कि हाँ जी ये टेस्ट हुआ, हमारा भी रिप्रेजेंटेटिव था। एनकैप की स्टैंडिंग कमेटी जो है इस प्रोसेस को अप्रूवल देगी और उसके बाद उसका रिजल्ट पब्लिक कर दिया जाएगा ताकि कंज्यूमर को भी पता रहे कि उनकी गाड़ी की रेटिंग क्या है। और पूरी जिम्मेदारी जो टेस्टिंग की है वो automotive research association of Indian labs in Pune and Chakan यहां पर मौजूद है, इनके पास है। ठीक, यही चीज अगर आर्टिकल में पढ़ोगे सर चकरा जाएगा, यही चीज किसी की हेल्प से करो तो काफी आसान हो जाता है। और ऐसे ही हम फॉलो कर रहे हैं हमारे P to I batch में यही अप्रोच, ठीक है। उसमें भी ऐसे ही है कि देखो क्लासेस ऑप्शनल और जीएस की तीन तीन घंटे की होती हैं, राइट। जीएस की क्लास में हम इस हिसाब से पढ़ाते हैं कि क्लास के अंदर ही आपको मैक्सिमम चीजें समझ लग जाएं और घर जाकर आप सिर्फ एक घंटा भी अगर अपनी स्टडीज को दें जिसमें कि आपको क्रक्स, पीडीएफ और हैंड रिटन नोट्स हमारी ही साइट से दे दिए जाते हैं, तो उससे आपका काम बन जाता है। एंड ऑप्शनल में भी हम सेम अप्रोच फॉलो करते हैं। ऑप्शनल में बस हम आपको हैंड रिटन नोट्स एवरीथिंग ज्यादा देते हैं, बस हम आपसे ये एक्सपेक्ट करते हैं कि थोड़ा आप टाइम ज्यादा दें एटलीस्ट जैन एंड तक, ठीक है, तो StudyIQ के P2I बैच वो स्टार्ट हो चुके हैं। Three to one approach please follow कीजिए। उसमें एक थ्री टू अप्रोच हम मेंस के टाइम पे भी फॉलो करते हैं इसी बैच के अंदर, इसी कोर्स के अंदर। उसमें क्या होता है कि हमने जब मेंस की आंसर एनरिचमेंट करनी है तो उसमें हम एक हफ्ते को, जिसमें छह दिन क्लास होती है, एक दिन हम आपके लिए छोड़ते हैं, उसमें हम थ्री टू वन फॉलो कर रहे हैं। तीन दिन हम इशू एनालिसिस करते हैं, जो अलग अलग इश्यूज हैं जिस पर मेंस में सवाल पूछा जा सकता है उसको 360 डिग्री एंगल से कवर करेंगे। जैसे कि ये एन कैप है, इसमें पूरा का पूरा कवर किया जाएगा कि क्यों इसकी रेलिवेंस थी और कौन से कंट्रीज है जिन्होंने ऐसी रेटिंग स्टार्ट की है, क्या इसके फायदे हैं, नुकसान क्या है, वे फॉरवर्ड क्या है, वो सारा कवर किया जाएगा और इसके आपके नोट्स बनवा दिए जाते हैं और हमारे एंड से आपको एक राइटअप दे दिया जाता है। इस राइटअप को आप घर जाके रिवाइज करेंगे। अगले दो दिन आपकी होगी answer writing practice in the class. ठीक है, जिन लोगों का प्री क्लियर है उनको रेजिडेंशियल प्रोग्राम भी मिलता है P2I में, तो उनके पास ये ऑप्शन है कि अगर आपका प्री क्लियर है, आप P2I के स्टूडेंट्स हैं, आप दिल्ली एनसीआर में हमारे साथ फिजिकल क्लासेस अटेंड कर सकते हैं और आपके रहने का, खाने का, बोर्डिंग, लॉजिंग जितना भी खर्चा है वो StudyIQ बेयर करता है। You do not have to pay anything extra for that, right. तो इसमें आंसर राइटिंग प्रोग्राम यहां पर दो दिन चलता है। दो दिन आप आंसर लिखेंगे इमीडिएटली, क्योंकि हम आपके साथ फिजिकली प्रेजेंट हैं, हम आपको फीडबैक वहीं पर दे देंगे। कुछ गेन करके जाओगे, घर जाके फिर रिवाइज करोगे और प्रैक्टिस करोगे और इंप्रूवमेंट होगी। प्लस एक दिन हम करंट अफेयर्स को देते हैं, जहां पे basically what are we doing, we are doing what, we are doing current affairs, और करंट अफेयर्स को आंसर में कैसे लिंक करना है इसकी जानकारी दी जाती है। ठीक है, तो this batch is very helpful to you, right. तो इसमें हमारे दो वेरिएंट्स हैं इस बैच के अंदर। ठीक है, लेट मी टेल यू कि ये वेरिएंट्स क्या हैं। देखो, सबसे पहले तो जो फुल टाइम तैयारी कर रहे हैं उनको मैं सजेस्ट करूंगा कि वो हमारा 2024 के बैच में एनरोल कर सकते हैं। हम तीन लैंग्वेजेस में इस बैच को ऑफर करते हैं, English, Hindi and English. English में प्योर इंग्लिश बोली जाती है, एवरीथिंग इन इंग्लिश। हिंदी में शुद्ध हिंदी यूज की जाती है और इंग्लिश में ऐसे हम मिक्स में बात करते हैं। कंटेंट आपको जिस भी भाषा में चाहिए वो मिल जाएगा। बुक्स इसमें साथ में मिलती हैं, जिस लैंग्वेज में आप बुक्स प्रेफर करना चाहते हैं वो मिल सकती हैं। ठीक है, 45,000 का ये कोर्स है। सी एस लाइव कोड लगाने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट इस पे मिल जाता है, राइट। एंड इसमें जो एडमिशंस हैं वो देखो थर्टी फर्स्ट अगस्त को खत्म हो जाएगी। थर्टी फर्स्ट अगस्त के बाद आप इसमें एनरोल नहीं कर पाओगे। So after that it is going to be a challenge for you if you want to prepare for UPSC IAS 2024। तो फुल टाइम एस्पिरेंट्स यहां पर अगर एनरोल करते हैं तो वो सही से आगे की अपनी जर्नी फॉलो कर सकते हैं। हमने जिस हिसाब से इस कोर्स को डिजाइन किया है, hand written notes, crux, PDF, summary documents, उसके मदद से आप टाइमली सारा सिलेबस कंप्लीट करेंगे। ठीक है, entire syllabus will be completed. जो लोग फुल टाइम नहीं है, कॉलेज गोइंग हैं या वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं, उनको मैं सलाह दूंगा आप 24 की जगह 25 को टारगेट करो। ठीक है, because at this point of time it is going to be a lot of pressure if you are going to go for 2024। और पहली अटेम्प्ट में इतने प्रेशर में जाना मैं सलाह नहीं दूंगा, मैं यही कहूंगा कि आप तरीके से आगे बढ़िए, 2025 को टारगेट कीजिए, लेकिन इसमें ढीले नहीं पड़ना। ये नहीं सोचना कि हाँ मेरा टारगेट आगे चला गया अब मैं आराम से बैठ सकता हूं। No, you will have to work equally hard, you will have to work under guidance as well. लेकिन आपके पास क्या है कि मान लो जो 200 दिनों में, ठीक है, जो 200 दिनों के अंदर एक फुल टाइमर अचीव कर रहा था by studying for 10 hours, right, से आपके पास सिर्फ 5 ही घंटे हैं जिसमें आप स्टडीज कर सकते हैं, तो 5 इंटू टू इंटू टू हंड्रेड, तो 2025 के लिए, ठीक है, ये दो, एक साल की जगह 2 साल का टारगेट आपका जो है उसमें आप अच्छे से कवर कर सकते हैं सिलेबस को। तो आपके लिए हमारे पास एक ऐसा कोर्स है जिसमें क्लासेस में जो हमारा करिकुलम है वो इस हिसाब से डिजाइंड है कि हम बहुत ज़्यादा बर्डन नहीं डालते। ये स्पेसिफिकली डिजाइंड है कॉलेज गोइंग और वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए। What you people have to do is just attend the classes, listen carefully, ठीक है, क्लास में ही एमसीक्यूज की भी प्रैक्टिस करवा दी जाती है, कुछ मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस हो जाती है, राइट, बेस तैयार किया जाता है, उसके बाद थोड़ी देर बाद फिर से आपका रिवीजन करवाई जाती है उसमें क्लास में ही। तो अलग से बहुत ज़्यादा टाइम देने का इतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती इसमें, ठीक है। नो डाउट सेल्फ स्टडी थोड़ी तो करनी पड़ेगी, लेकिन बहुत बर्डन नहीं होंगे आप इसमें, राइट। नंबर ऑफ क्लासेस भी इसमें ज़्यादा है because this is a long term batch, तो उसका भी एक बेनिफिट रहता है। एंड इस कोर्स को 48,000 की जगह आप सिर्फ 36,000 में अवेल कर सकते हैं by using the code C S live. C S live code लगाने से StudyIQ के सभी बैचेस पे आपको हाईएस्ट पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। ये भी इसका काफी एडवांटेज है, ठीक है। एक बार फीचर्स बता देते हैं। जो हमारा 2024 का बैच है वो फुल टाइमर्स के लिए बेस्ट है, बेस्ट है। जो 2025 का है वो कॉलेज गोइंग लोगों के लिए, वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए, या फिर उन लोगों के लिए जो फुल टाइम है बट 2025 को टारगेट कर रहे हैं, उनके लिए ये बैच सही है। बुक्स दोनों में इंक्लूडेड है, आपके घर पर डिलीवर की जाएंगी आपकी पसंद की भाषा में जो आप चूज करेंगे at the time of your adding the course into your cart. Live classes दोनों में होंगी। 2025 में नंबर ऑफ लाइव क्लासेस ज्यादा होगा। तो इसमें क्या होता है कि पहले आपकी एक ओवरव्यू क्लास होती है, उसमें बेस तैयार हो जाता है, फिर आपका कोर कंपोनेंट, सेम सब्जेक्ट का कोर कंपोनेंट करते हैं जिसमें थोड़ा स्टेप बाय स्टेप बिल्डिंग होती है, तभी इसमें प्रेशर कम है। इसमें थोड़ा हम इंटेंसली प्रैक्टिस करते हैं चीजों को, और इसके बाद घर जाके आपको थोड़ा रिविजन करनी पड़ेगी। मेंटरशिप दोनों में अवेलेबल है। एक कॉन्टैक्ट पर्सन आपको पहुंचाया जाता है, ठीक है, आ, उसका कॉन्टैक्ट नंबर आपके साथ शेयर किया जाता है। कभी भी कोई डाउट आए, कोई स्ट्रैटेजी में प्रॉब्लम आए, बुक्स में प्रॉब्लम आए, तो उनके साथ शेयर करके आप अपनी स्ट्रैटेजी प्लान कर सकते हैं। This is a really good feature. Answer evaluation दोनों में है, अनलिमिटेड आंसर जितने मर्जी आप भेज सकते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हो, ठीक है, आपने जो हम डेली बेसिस पे एक मेंस का आंसर देते हैं वो हो गया, या फिर आपने कहीं और कोई क्वेश्चन देखा कहीं टेस्ट सीरीज से या कहीं से भी, उसको भी आप इवेल्युएट करा सकते हैं। प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स 2024 में सिर्फ 2024 के लिए है, बट 2025 में ये क्रैश कोर्स 2024, 2025 दोनों के लिए है। रेजिडेंशियल प्रोग्राम जो है वो दोनों के लिए है, लेकिन कंडीशन यही है कि प्रीलिम्स क्लियर होना चाहिए, क्योंकि हम अपने हॉस्टल में चाहते हैं डिसिप्लिन रहे, तो वही स्टूडेंट्स जिन्होंने अर्न किया है ये कि प्रीलिम्स उन्होंने प्रूव किया खुद को कि we have what it takes, तो इसलिए प्रीलिम्स क्लियर करना इसमें जरूरी है। जिनका प्रीलिम्स नहीं क्लियर होता उनके साथ ही सारा मेंस का प्रोग्राम ऑनलाइन मीडियम में होगा, ठीक है। उनको ऐसा नहीं उनको छोड़ दिया जाएगा, ऑनलाइन मीडियम में उनके साथ ही हो रहा है। प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज 75 प्लस टेस्ट्स इसमें रहेंगे आपके, ठीक है। प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज P2I 2025 में भी है, और क्योंकि 2024 का क्रैश कोर्स मिल रहा है तो एक टेस्ट सीरीज यहां पर भी आपको मिलेगी, ठीक है। मेंस की टेस्ट सीरीज इंक्लूडेड है दोनों में, वीकली टेस्ट दोनों में इंक्लूडेड है, करंट अफेयर्स दोनों में इंक्लूडेड है, एनसीईआरटीज दोनों में इंक्लूडेड है। कोर्स वैलिडिटी इसकी है ढाई साल, इसकी है तीन साल, तो ये आपको एडवांटेज देगा। और इसमें ऑप्शनल इंक्लूडेड नहीं है, ऑप्शनल के लिए है हमारे अलग से कोर्स, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। PubAd, PSIR, sociology, history etcetera, इनकी हम ऑप्शनल क्लासेस भी देते हैं। So accordingly you can choose your optional and while enrolling by using the code CSLIVE आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो फर्दर कोई क्वेरी है इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, इंस्टाग्राम पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, टेलीग्राम पे मेरा ये हैंडल भी है H E double L double O C H A N D A N, तो आपकी क्वेरी मैं वहां पे भी रिजॉल्व कर दूंगा। जाने से पहले एक बार दिखा देता हूं कि अगर आप मान लो StudyIQ की वेबसाइट खोलते हो, ठीक है, तो आपको क्या करना है, if you want to enroll in let's say long term batch, तो लाइव बैचेस में आप जाएंगे, लाइव बैचेस के अंदर आप लॉन्ग टर्म बैच जो हमारा है इसको खोलेंगे। सी 48,000 का ये कोर्स है, राइट। बाय नाउ पर आप जाएंगे, ठीक है। मैं तो ये भी सजेस्ट करूंगा कि आप में से कई लोग जो जिनको लगता है कि ज्यादा टाइम उनको लग सकता है तैयारी में, वो भी लॉन्ग टर्म बैच को प्रेफर करें, इसमें बहुत सही से हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। This is really good batch. 48,000 जो है इसमें आपको हाईएस्ट डिस्काउंट अगर लेना है तो आप एक कोड लगाओगे यहाँ पे, ऐप में भी इसी कोड को लगा सकते हो, ठीक है। आपने सी एस लाइव लगाया, अप्लाई किया एंड सी 36,000 का ही आपको मिल जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि 3 2 1 स्ट्रैटेजी जो सेल्फ स्टडी भी कर रहे हैं वो भी फॉलो करेंगे, ठीक है, मेंस में एंड प्रीलिम्स दोनों के टाइम पे, एंड मैक्सिमम रिजल्ट आप इसमें जरूर ले आएंगे। और जिन्होंने StudyIQ के साथ जुड़ना है, डिस्क्रिप्शन में आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे, वहां पे क्लिक करके you can enroll in the batches and you will see me in the classes as well. Wish you all the best, thank you so much.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।